यार slab तो डलवा लिया, पर अब कितने दिन बाद खोलना है और कितने दिन तक पानी मारना है, ये दिमाग में सवाल आता है। तो ऐसे वक्त में आपका ठेकेदार कहता है कि 10 दिन बाद निकाल लेंगे, आपके इंजीनियर कहते हैं 15-20 दिन तक रुक जाइए, और आपके कोई मेहमान आते हैं जो कि कहते हैं 25 दिन तक, तो आप उसे हाथ भी मत लगाइए। और पानी के बारे में भी आपके मन में बहुत डाउट होते हैं कि कितने दिन तक कम से कम पानी रखना है, क्योंकि ठेकेदार को घाई होती है ऊपर का ब्रिक वर्क करने के लिए, इसीलिए ऊपर में जो पानी स्टोर किया होता है, जो पॉन्डिंग के फॉर्म में होता है, जैसा कि आप video में देख रहे हैं, उसे वो निकालने के लिए बोलता है। इस वीडियो से हम जानेंगे, आपके दिमाग में कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहेगा। एकदम सिंपल और आसान भाषा में हम जानने की कोशिश करेंगे कि कितने दिन तक हमें shuttering वर्क रखना है और कितने दिन तक उसे पानी देना है। पर अगर आप लोग चैनल पर नए आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह के कंस्ट्रक्शन रिलेटेड वीडियोस के लिए, जिससे कि आपका घर आसानी से बन सके। उसके बाद में अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो इसे लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिए, क्योंकि ये बिल्कुल ही फ्री है। और अगर आपके कोई इंटरेस्टिंग सवाल है तो डेफिनेटली कमेंट कीजिए, मैं उसके ऊपर जरूर वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। तो चलिए हम बढ़ते हैं हमारे वीडियो की तरफ। तो पहला पॉइंट हमारा यह है कि shuttering वर्क कितना रखना है। अब दोस्तों जब भी हम shuttering वर्क के बारे में बात करते हैं तो वहाँ पर कॉलम के भी जिक्र आना जरूरी है। अब जो कॉलम होता है और जो बीम के साइड होते हैं, यानी कि जब आप slab कास्ट कर लेते हैं उसके बाद में जो बीम का साइड का एरिया होता है और कॉलम का जो shuttering होता है, जो कोई भी वर्टिकल मेंबर होते हैं उनका जो फॉर्म वर्क होता है उसे आप 16 से लेकर 24 घंटे बाद निकाल सकते हैं। यानी कि आज कास्ट करने के बाद उसे दूसरे दिन तक निकाल सकते हैं। उसको निकालने की वजह से आपका कोई नुकसान नहीं होगा। पर आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है, जब भी आप निकालते हैं तो उस वक्त जो है वो आपका कॉन्क्रीट जो होता है वो एकदम इनिशियल स्टेज में होता है, उसने अपनी पूरी स्ट्रेंथ गेन नहीं की होती है। इसकी वजह से अगर उसे धक्का लगता है या फिर कोई चीज़ लगती है तो इसकी वजह से जो आपका कंक्रीट है उसमें छोटे मोटे क्रैक्स आ सकते हैं या फिर उसके कोने जो है वो खराब हो सकते हैं। तो आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है, वो फ्रेशली कंक्रीट होता है। तो चलिए दोस्तों हम जानेंगे कि अगर आपकी बीम या फिर कॉलम है उसे आप 2 से 3 बाद उसे खोलना चाहिए। उसके बाद में अगर आपका slab जिसका स्पैन 4.5 मीटर से कम है, ऐसे slab को आप 7 दिन बाद खोल सकते हो। अगर आपके slab का स्पैन 4.5 मीटर से ज़्यादा है तो आपको कम से कम 14 दिन तक रुकना चाहिए। ये तो हुई slab की बात। सबसे ज़्यादा जो slab का लोड होता है वो होता है बीम के ऊपर, तो इसीलिए आपको बीम के लिए ज़्यादा देर तक रुकना पड़ता है। अगर आपके बीम का स्पैन 6 मीटर तक है तो आपको 14 दिन तक रुकना चाहिए। अगर आपके बीम का स्पैन 6 मीटर से ज़्यादा है तो कम से कम आपको 21 दिन तक रुकना चाहिए। अब ये मैंने आपसे कहा, ये किस बेसिस कहा, तो ये जो चीज़ है ये I S code four five six two triple zero इसमें क्लियरली मेंशन की गई है। जैसा कि मैं आपको स्क्रीनशॉट में दिखा देता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर क्लियरली मेंशन किया गया है कि कितने दिन तक आपको shuttering नहीं खोलना है। पर फिर भी मैं आपको एक सजेस्ट करूंगा, अगर आप अपने घर का slab डलवा रहे हैं, हालांकि जो बड़ी बिल्डिंग होती है वहाँ पर टेक्निकल पर्सन होते हैं डेली ऑब्जर्वेशन के लिए, पर अगर आपका घर है तो आप कम से कम 15 दिन तक वेट कीजिए। और कभी-कभी होता यह है कि अगर आपने पहले ही वॉल कंस्ट्रक्ट कर ली है तो ऐसे जगह पे आपको बीम खोलने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती, क्योंकि उसके नीचे जो बीम बॉटम का काम होता है वो आपकी दीवार करती है, तो वहाँ पर वो सिक्योरिटी आपको मिल जाती है। पर होता यह है दोस्तों, 15 दिन तक इसीलिए रुकना है आपको क्योंकि इसका डबल फायदा है जो कि हम curing पार्ट में भी देखेंगे। अब देखिए दोस्तों, जब भी आप ऊपर का काम करना शुरू कर देते हैं तो ऐसे वक्त में जो है slab ने अपनी पूरी स्ट्रेंथ गेन नहीं की होती है। ऐसे वक्त में अगर आप वहाँ पर ईंटें फेंकते हैं या फिर कुछ अदर काम करते हैं तो ऐसे वक्त में उसके ऊपर लोड आने लगता है। वैसे भी लोग जो है वो कम से कम 10-12 दिन तक रुकने की सलाह देते हैं। 3-4 दिन अगर आप एक्स्ट्रा रुकेंगे तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, इससे आपका काम बहुत ज़्यादा डिले हो रहा है ऐसी कोई बात नहीं है। पर देखिए दोस्तों, आपका घर का काम है, इसीलिए आपको जो है पूरी तरह से अगर आप सेफ्टी चाहते हैं तो आप जो है घर के काम के लिए 15 दिन तक shuttering वर्क न खोलें। और जब भी आप ऊपर की तरफ काम करते हैं तो आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है दोस्तों, अगर आपका shuttering वर्क नीचे किया है तब आप अगर ऊपर ईंटा डालते हैं तो ठीक है, पर अगर आपका shuttering वर्क अगर जल्दी खुला हुआ है और अगर आप ईंटों का बहुत ही ज़्यादा स्टोरेज ऊपर के तरफ slab के ऊपर कर रहे हैं तो ये आपके slab के लिए गलत बात हो जाएगी। उसके ऊपर जो है वह एक्सेसिव लोड मत बढ़ाइए, क्योंकि slab ने उसकी पूरी स्ट्रेंथ गेन नहीं की है। इसीलिए आपको ये चीज़ भी ध्यान में रखनी है, जब भी आप slab खोलते हैं तो आपको जो है ईंटों को एक जगह पे, slab की एक जगह पे स्टोर नहीं करना है, आपको जो है वो ईंटों को स्प्रेड करते हुए स्टोर करना है और तो और बीम के ऊपर स्टोर करेंगे तो ये अच्छी बात हो जाएगी। तो दोस्तों अगले पॉइंट पे हम बढ़ेंगे तो वो होता है कि हम कितने दिन तक slab को पानी देना चाहिए। अब दोस्तों मेरे ख्याल से तो भी सबसे अच्छा पानी किसी चीज़ को मिलता है कंक्रीट पार्ट में तो वो होता है slab को, क्योंकि कॉलम को भी curing की ज़रूरत होती है, पर कॉलम जो है वो वर्टिकल पार्ट होता है। आप जब पानी मारते हैं तो वो फिसल के नीचे आ जाता है। पर जैसा कि आप slab पे देख रहे हैं, कुछ इस प्रकार के पॉन्डिंग, जिसे हम मराठी भाषा में आड़ा कहते हैं, इसके वजह से होता यह है कि पानी अच्छे से स्टोरेज हो जाता है। और पानी का भी आपको एक चीज़ ये ध्यान में रखनी है, जब भी आप पानी स्टोर कर रहे हैं तो शुरुआती दिनों में आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना पड़ता है। जब भी आपका slab कास्ट हो जाता है तो 6-7 घंटे के अंदर आपको एक बार हल्के हाथ से पानी मार लेना है। उसके बाद में जब ये पॉन्डिंग बनाते हैं, इससे पहले भी आपको 2-3 बार पानी मार लेना है। और उसके बाद कुछ प्रोसेस होती है जो कि हम किसी अगली video में देखेंगे। पर आपको क्या करना है, शुरुआती दिनों में बहुत ज़्यादा करके ध्यान देना है, क्योंकि शुरुआती दिनों में पानी की बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है, क्योंकि वहाँ पर जो हाइड्रेशन प्रोसेस है वो स्टार्ट हो जाती है, इसीलिए उसको शुरुआत में बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत होती है। तो दोस्तों इसको कितने दिन तक पानी देना चाहिए? अकॉर्डिंग टू IS code 10 से लेकर 14 दिन तक आपको slab को पानी देना है। और मिनिमम कम से कम आपकी कोई भी सिचुएशन कितनी भी क्रिटिकल हो, 7 दिन से कम पानी बिल्कुल भी नहीं देना है। पर फिर भी मैं आपसे एक बात कहूँगा दोस्तों, आसान भाषा में आपको बताऊँ तो अगर आप curing ठीक से नहीं करेंगे तो आपके जो कंक्रीट होगा उसे प्रॉपर स्ट्रेंथ नहीं मिलेगी। जब आप बड़ी बिल्डिंग्स देखते हैं तो वहाँ पर वो लोग क्या करते हैं, उनके पास टाइम कम होता है, इसकी वजह से जो है वो slab कंटिन्यूसली आते हैं और रैपिडली आते हैं। ऐसे वक्त में उनके पास एक टाइम लिमिट भी होता है, इसीलिए उनको जल्दी काम करना पड़ता है। फिर भी वो लोग क्या करते हैं, वो slab खोल लेते हैं पर वो बीम के बॉटम जो है वो जल्दी नहीं खोलते। आपने देखा होगा कुछ जगह पे दो-दो माले तक जो है बीम बॉटम खड़े होते हैं, क्योंकि जो बीम है उसमें अभी तक प्रॉपर स्ट्रेंथ नहीं आई है, उस पर एक्स्ट्रा लोड न आने के लिए वो लोग वहाँ पर प्रॉप्स प्रोवाइड करते हैं। आपको आखिर में एक चीज़ बता देता हूँ, आप किसी की भी सुने पर मेरे ख्याल से तो भी आपको slab के ऊपर जो है कम से कम 15 दिन तक पानी रखना चाहिए, और तो और आपको shuttering वर्क जो है वो 15 दिन से कम में नहीं खोलना चाहिए। और उसके बाद में आपको जो टाचा है जिसे हम हैकिंग कहते हैं, तो उसे भी जल्दी कर लेना है जब भी आपका slab कास्ट हो जाता है, क्योंकि उसके बाद में जो कंक्रीट हो जाता है वो सख्त होने लगता है और सख्त हुए कंक्रीट पे टाचा मारने में बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। और पॉन्डिंग कीजिए, मस्त पानी दीजिए, क्योंकि आपका देखिए घर एक ही बार बनता है और बहुत से लोग बहुत सी तरह के सलाह देते हैं। हालांकि आपको सलाह सबकी सुननी है, पर अगर आपके यहाँ पर टेक्निकल एग्जीक्यूशन है किसी पर्सन का तो डेफिनेटली उनकी बात भी सुनना आपके लिए ज़रूरी हो जाता है। पर बेसिक चीज़ें आपको ध्यान में आ गई है कि किस तरह से ये चीज़ें काम होता है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिए और आपके कोई सवाल है तो डेफिनेटली कमेंट कीजिए और देखिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि ये बिल्कुल ही फ्री है और घंटी दबा देंगे तो ये तो बहुत अच्छी बात हो जाएगी। तो मैं मिलूंगा आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।